हड्डियों की मजबूती के लिए रोज खाएं ये फूड्स, बुढ़ापे तक मजबूत रहेगा शरीर। नंबर एक, हरी पत्तेदार सब्जियां। ब्रोकली, केल, पालक, कोलार्ड ग्रीन्स और मेथी जैसी हरी सब्जियां कैल्शियम, विटामिन के और मैग्नीशियम से भरपूर होती हैं। विटामिन के हड्डियों के स्वास्थ्य में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जिससे फ्रैक्चर के जोखिम को कम करने में मदद मिलती है। इसके अलावा मैग्नीशियम हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। इसके अलावा हरी सब्जियां शरीर को जरूरी विटामिन की पूर्ति भी करती हैं, जिससे आपकी हड्डियों को ताकत मिलती है। नंबर दो, ड्राई फ्रूट। अखरोट, बादाम, काजू, पिस्ता समेत लगभग सभी ड्राई फ्रूट्स कैल्शियम, मैग्नीशियम और प्रोटीन से भरपूर होते हैं। रोजाना ड्राई फ्रूट्स और बीजों का सेवन करने से हड्डियों के घनत्व में सुधार हो सकता है और फ्रैक्चर का खतरा कम हो सकता है। नंबर तीन, बीज। ड्राई फ्रूट्स की तरह ही बीज जैसे चिया सीड्स, अलसी, तरबूज, खरबूज और सूरजमुखी के बीज भी कैल्शियम और मैग्नीशियम जैसे खनिजों से भरपूर होते हैं, जो हड्डियों की मजबूती में अहम भूमिका निभाते हैं। इनका रोजाना सेवन आपके संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होता है। अगर आप सुबह नाश्ते में बीज खाते हैं तो आपकी हड्डियों और शरीर को बहुत ज़्यादा फायदा होगा। नंबर चार, मछली। सालमन, टूना और सार्डिन जैसी फैटी मछली विटामिन डी का अच्छा स्रोत होती है, जो शरीर को कैल्शियम एब्जॉर्ब करने में मदद करता है और मजबूत हड्डियों का निर्माण में भी मददगार है। नियमित रूप से फैटी फिश का सेवन करने से ऑस्टियोपोरोसिस और फ्रैक्चर के जोखिम को कम किया जा सकता है। नंबर पाँच, डेयरी प्रोडक्ट्स। दूध, पनीर और दही कैल्शियम के सबसे अच्छे स्रोत माने जाते हैं। इसमें मौजूद खनिज मजबूत हड्डियों के निर्माण और उन्हें स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी होते हैं। नियमित रूप से डेयरी उत्पादों का सेवन करने से फ्रैक्चर और ऑस्टियोपोरोसिस के खतरे को कम किया जा सकता है।